फैंस भी सब्री से फामली मैंटू का इंतिजार कर रहे हैं हाली में फामली मैंटू का ट्रेलर लॉंच किया गया था जुसमें सीरीज की रिलीज डेट के बारे में भी पताया गया था सीरीज की रिलीज डेट से लेकर एक्सपेक्टेड कास्ट और एक्सपेक्टेड स्टोरी की जौनकारी के साथ मैं अम्रिदरश में हाजर हूँ आप देख रहे हैं इंडिया नियूज नाशनल फामली मैंन 2 को अमज़ोन प्राइम पर 4 जून को रिलीज किया जाएगा हाल ही में रिलीज हुए ट्रेलर में श्रीकान के जीवन की छोटी सी छलक दिखाए गई है ऐसा लगता है कि वह एक नई नौकरी के साथ पूरी तरह से एक नया जीवन जी रहा है और न्यूनितम आदमी बनने की कोशश कर रहा है श्रीकान्त एक नौनितम आदमी बन कर रहे जाएंगे श्रीकान्त और ज्वेके दफामिली मैन के बाटमैन और रॉबिन है क्या आपने कभी सोच रहा था कि रॉबिन अकेला हो जाएगा लेकिन जैसा कि रॉबिन ने एक बंधा क स्थिती पर अकेले वेंचुर किया है हमारा बिचारा बाटमैन निश्वित रूप से भावुक महसूस कर रहा है और यद्यपी ज्वेके अपने पार्टनर इन प्राइम के बना अपने काम के साथ आगे बढ़ता है हमने उन्हें अपने सहीयोगी एक स्थानिय पुलिस कर्मी उमायल के साथ फ्लर्ट करते हुए भी देखा तो क्या हमारा पसंदिदा ज्यके अब ज्यस्ट ज्यके होगा फामिली मैन का सीजन वन जिस तरीके से खत्म हुआ था उसने दर्शकों को जगजोर कर रख दिया था जिसके बाद से सभी जानना चाहते थे कि आके जोया और मिलिंद का क्या हुआ क्या मुसा अभीवी जिवत है लोनावला में क्या हुआ था क्या श्रीकांत कभी अर्विन के लिए सुचित्रा की भावनाओं के बारे में जान पाएगा खेर इन सभी सवालों के जवाब के लिए तो आपको ये सीरीज का सेकिंड पार्ट यानि की फामिली मैन टू देखना पड़ेगा किरदार के रूप में टॉलिवूड कुईन समानता अक्कीनेनी दा फामिली मैन के साथ अपना डिजिटल डेप्यू कर रही है उनके लुक्स ने खासा इंप्रेस किया है कॉंट्रोवर्सी में भले ही उनका किरदार आया हो लेकिन कहानी में उनके रोल को जानने को लेकर फान सीरीज के दूसरे हिस्से का बेस अपरी से इंतिजार कर रहे है अंत में आपको बताते चले कि सीरीज में मुख्य भूमिका में नजर आये है मनोच बाचपाई, प्रियामनी और शारिभाशमी इसे के साथ मैं मुख्य द्रश में आपसे जाज़ा चाहती हूँ अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें जादर से जादर लोगों के साथ शेयर करें अगर आप हमारे चानल पर नए आये हैं और ऐसे ही तमाम अपडेट्स चाहते हैं तो हमारे चानल इंडिया न्यूस नाशनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद